हेलो थ्री फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो आई होप कि आप लोगों को पिछला एपिसोड काफ़ी पसंद आया होगा और पिछले एपिसोड को मैं आप लोगों को बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब मार दो। तो चलो बात कर लेते हैं पिछले एपिसोड पे। पिछले एपिसोड पे हमने देखा था कि स्प्रेड स्पेस पे जियोयान जियो ई से मिलता है और उससे काफी सारी बातें करता है, जहाँ पे जियोयान को पता चलता है कि ये बंदा जितना अच्छा दिख रहा है उतना अच्छा है नहीं, इसके तो अपने अलग ही इरादे हैं। और झूतियान वो को भी यही पाल रहा था, मतलब सपोर्ट कर रहा था अपने यूज के लिए, ताकि वो उसकी बॉडी का यूज करके जियो क्लेन की एम्परर फ्लेम को कंट्रोल कर सके। जिसके बाद और भी काफी सारी इनके बीच में कन्वर्सेशन होती है जो कि आपने पिछले एपिसोड में सुन ली होंगी, जिसने नहीं सुना वो पिछला एपिसोड देख लेना। देन हमने देखा था कि जोयान एक माउंटेन के पास गया था क्योंकि जियो एओ को वहां से कुछ अलग सा फील हो रहा था और वो बताते कि मास्टर ईथियान चैन के साथ वो वहां पे गया था। जब जियान वहां पे जानता है तो उसे बू साओकी वहां पे मिलती है और उसके बाद उन दोनों का सामना होता है वहां पे मोनार्च एम्परर लेवल के एक बीस्ट से, जो कि जायंट टेप होता है, और दोनों लोग उससे लड़ते भी हैं। बट जियान कुछ ज्यादा प्रॉफिट उठा नहीं पा रहा था, इसलिए जोयो कहता है हम ज्यादा देर तक इसे नहीं रोक पाएंगे, तुम अपना एंग्री बुद्धा लोटस ट्राई करो। और उसके बाद हमने देखा था जियान एंग्री बुद्धा लोटस को बनाने लगता है और वो एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था। तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। इस टाइम पे वो जायंट एप अपनी एक हाथ से जो यान को देख रहा होता है और उसने चलना बंद कर दिया था। साथ ही उसकी बॉडी से काफी ह्यूज कंडेंस ब्लैक क्वीन निकल रही होती है, जिससे आसपास की चट्टानें तक गल रही थी। जो यो ये देखकर शौक होते हुए कहता है इसकी डेड क्वीन से सावधान रहना। और इसके बाद उसकी बॉडी से पर्पल गोल्डन लाइट निकलती है, जो कि उस ब्लैक फॉग के चपेट में आने से पहले ही जोयान और बुसाइको को अपनी ओर लपेट लेती है। और जैसे ही वो black fog purple golden light के टच में आती है तो ऐसे आवाज आती है जैसे कि उबलते हुए तेल पे किसी ने पानी डाल दिया हो। जिसके बाद जोयो जोयान की तरफ देखते हुए कहता है क्या आपका काम हो गया, हम अब इसे और देर तक नहीं रोक पाएंगे। इस टाइम पे जियो काफी सीरियस होता है क्योंकि पिछली बार स्टार सेवरिंग माउंटेन रेंज में जब उसने earth fire profound crystal beast के साथ फाइट की थी तब उसकी बॉडी में जो इंजरीज आई थी वो अब तक ठीक नहीं हुई थी, इसलिए वो इस जायंट टेप का सामना करते हुए अपनी पूरी पावर को अनलेस नहीं कर सकता था। इसलिए वो जॉन के केवल एंग्री बुद्धा लोटस पे ही उम्मीद कर सकता था। दूसरी तरफ बू साओकी का भी चेहरा पीला पड़ गया था क्योंकि उसने जो एरोस फायर किए थे उन एरो के कारण उसकी बॉडी की काफी सारी ओरिजिन कोई पहले ही खत्म हो चुकी थी। हालांकि जब जायंट टेप देखता है कि उसके कोल्ड इन ऑरे ने यानी कि डेड क्वीन ने जियो यो जियो यान और बूसाओकी को बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाई है, तो वो जायंट टेप काफी नाराज होता है और अपने डार्क आयरन स्टाफ को पकड़कर क्रूअल ऑरे के साथ दौड़ पड़ता है। तभी जोयान की भी बंद आंखें खुलती है और वो कहता है मैंने कंप्लीट कर लिया। और इस टाइम पे जॉन का चेहरा भी काफी पीला पड़ा हुआ होता है और उसके हाथ में crystal white transparent fire lotus घूम रहा होता है और उसके घूमने से आसपास का स्पेस भी हल्का हल्का फ्लक्चुएट हो रहा होता है। साथ ही फायर लोटस के अंदर जो ऑरा था वो इनफाइनाइट लग रहा होता है, जो देखकर बूसाओ की भी काफी ज्यादा शौक होती है और इस टाइम पे सदमे से जॉन को देख रही होती है क्योंकि उस फायर लोटस के अंदर से जो ऑरा रिलीज हो रहा था उससे तो वो भी डर गई थी। हालांकि तभी जॉन एक झटके के साथ अपने फायर लोटस को जायंट डेविल ऐप की तरफ बढ़ा देता है और वो डेविल जायंट टेप भी जॉन के फायर लोटस के अंदर की पावरफुल क्रूएल ऑरे को फील कर सकता था क्योंकि आखिरकार इसके दिमाग में के अंदर भी कुछ दिमाग तो था। इसलिए तुरंत ही वो एक धीमी और स्ट्रॉन्ग पावरफुल रोर करता है जिसके कारण उसकी डेड कोई चारों तरफ फैलने लगती है और फायर लोटस को भी कवर करने लगती है।
हालांकि जैसे ही वो डेड कोई जोयान के फायर लोटस को कवर करती है तो अचानक ही कुछ ही टाइम के अंदर उन तीनों की नजरों के सामने एक पावरफुल ब्लास्ट होता है और डेविल ऐप के चारों तरफ की जो डेड कोई होती है तुरंत ही गायब होने लगती है और अगले ही पल पेनफुल रोर के साथ आसपास की डेविल कोई पूरी तरीके से गायब हो जाती है और डेविल ऐप सबके सामने आता है। तभी जोयान इस डेविल ऐप जायंट ऐप को देखते हुए कहता है, क्या वो वास्तव में अब तक नहीं मारा? इस टाइम पे जॉन को ट्रस्ट नहीं हो रहा था क्योंकि प्रेजेंट टाइम की उसकी पावर के साथ एम्परर कल्टीवेशन लेवल का बंदा भी जॉन के एंग्री बुद्धा लोटस के खिलाफ आसानी से बचने की हिम्मत नहीं कर सकता था, जबकि यह डेविल ऐप अभी भी जीवित होता है। हालांकि डेविल ऐप की हालत काफी ज्यादा बुरी होती है, उसके शरीर का जो आर्मर था वो टूट चुका था, बॉडी काफी ज्यादा एल्यूजनरी दिखाई दे रही थी और उसका जो एनर्जी कोर था वो भी काफी ज्यादा धुंधला हो गया था और उसका क्रूअल ऑरा पूरी तरीके से गायब। और इस टाइम पे वो डेविल ऐप जॉन को काफी ज्यादा डरावनी नजर से देखता है और तुरंत ही माउंटेन के डीप एरिया की तरफ भागने लगता है और कुछ कदम तक आगे भागने के बाद वो तुरंत ही गायब हो जाता है। तभी जोयो चिल्लाते हुए कहता, मामू इस बंदे को घायल करना इतना भी आसान नहीं है, मैं इसको आज जाने नहीं दूंगा। और इसके बाद तुरंत ही चिल्लाते हुए आगे बढ़ जाता है। तो दूसरी तरफ जोयान भी अपने दांत पीस कर जो यो के पीछे जाता है। आखिरकार मोनार्च एम्परर लेवल के एनर्जी कोर के साथ जोयान अगर अपनी पावर को बढ़ाना चाहे तो वो काफी अच्छे से बढ़ा सकता था। हालांकि जोयान को आगे जाता हुआ देखकर बुसाओ की भी बिल्कुल नहीं डरती और तुरंत ही आगे बढ़ जाती है। इस टाइम पे जोयान डेविल ऐप का पीछा कर रहा होता है और यही सोच रहा होता है कि अगर ये उसके एंग्री बुद्धा लोटस से नहीं मरा तो ये कितना ज्यादा पावरफुल ना होगा। हालांकि उनने उन लोगों ने मिलकर डेविल ऐप को काफी हैवीली इंजर्ड कर दिया था, इसलिए वो उसे आसानी से छोड़ना नहीं चाहते थे। तभी ब्लैक फॉग में जोयान आसपास की जगह को स्कैन करते हुए कहता है, अजीब बात है, यहाँ पे कोई भी एनर्जी बॉडी नहीं है। जोयान को यहाँ पे एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के पॉपुलर इन मेरिडियन में कोई भी एनर्जी बॉडी नहीं दिखाई दी थी। दूसरी तरफ जोयो की आंखों में भी पर्पल गोल्डन लाइट साइन हो रही होती है और वो तुरंत ही कहता है कि वो डेविल बीस्ट अपनी पावर को बढ़ाने के लिए अदर डेविल बीस्ट को मारकर खा जाता है, इसीलिए वो अब तक इस लेवल तक पहुंच पाया है और मुझे लगता है कि इस एरिया के सारे ही डेविल बीस्ट को उसने पहले ही खा लिया होगा। दूसरी तरफ बूसाओ की भी आसपास की एज, आसपास के खतरों से बचने के लिए और ट्रैप्स से बचने के लिए अपने सेंसेस का यूज कर रही होती है और जियान की बात को सुनकर काफी शौक होती है और इसके बाद वो बताती है इन मेरिडियन एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस में पांच मेन इन मेरिडियन में से एक है और इसे समन इन मेरिडियन कहा जाता है। हालांकि एशियन टाइम में काफी सारे एक्सपर्ट यहाँ पे मारे गए थे, लेकिन ये बहुत पहले की बात है और उनके द्वारा पीछे छोड़ी गई ओरिजिन कुई की क्वांटिटी कम पे कम होती जा रही थी, इसलिए इस तरीके के डेविल बीस्ट को बनाना अब आसान नहीं है। ये सुनकर जोयान भी इस बात से एग्री होता है क्योंकि उसे पता था कि कोई भी ओरिजिन कोई इतने टाइम तक सरवाइव नहीं कर सकती और साथ ही जोयान ये भी जानता था कि यही एक रीजन भी है कि चार एकेडमियों ने इस जगह पे अब अपने डिसाइपल्स को भेजना स्टार्ट किया था, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी बॉडी ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी, इसलिए ज्यादा पावरफुल एक्सपर्ट अब इस जगह पे ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते थे। हालांकि जैसे ही जोयान और बाकी सभी लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो अचानक उनके सामने का सारा ही सीन साफ हो जाता है और वो इस वैली से आगे बाहर आ गए थे, जिसके बाद उनके सामने ब्लड रेड एक शीशा दिखाई देता है और ये ब्लड सी इनफाइनाइट इनक्वी से भरा हुआ होता है, यहाँ तक कि आसपास की चट्टानें भी रेड कलर की हो गई होती हैं। दूसरी तरफ वो डेविल ऐप बिना किसी को देखे और पीछे देखे ब्लड सी के अंदर घुस गया था। तभी जियो कहता है ये जगह ब्लड सी कब बन गई? इस टाइम पे तो उसके चेहरे पर अनट्रस्टेड फेस इंप्रेशन होते हैं। तभी जियान और भूसाओ की भी तुरंत ही रुक जाते हैं और इस इविल इनकुई को फील कर सकते थे, जिसे वो अपनी ओरिजिन कुई के साथ भी अपनी बॉडी से दूर नहीं कर पा रहे थे। साथ ही जो यो की बात को सुनकर वे दोनों ही लोग सरप्राइज होते हैं, जबकि बूसाओ की तो और भी ज्यादा शक भरी नजरों से उसे देख रही होती है, क्योंकि उसे एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के बारे में काफी कुछ पता था और उसे यकीन था कि यून लो अकेडमी में कोई भी ऐसा डिसाइबल नहीं होगा जिसे ब्लड सी के बारे में पता हो, क्योंकि एल्डर बू से भी उसने इसके बारे में कभी नहीं सुना था। फिर ये लाल बालों वाला बंदा इस ब्लड सी के बारे में क्या जानता है और कैसे जानता है इस जगह के बारे में? तभी जियो यो कहता है, मामू ओल्ड मैं और जब मामू तेरा ओल्ड टीचर और मैं जब इस जगह पर आए थे तो ये बिल्कुल समतल घाटी थी, लेकिन केवल दस हजार साल ही बीते हैं, यहाँ पे ब्लड का सी कैसे आ गया? साथ ही जो यो ने इतना स्लो बोला था कि ये आवाज केवल जो यान सुन सकता था और ये सुनकर जॉन की भौहें तन जाती है, क्योंकि उसने देखा था ब्लड सी के अंदर डेविल ऐप पहले ही कूद चुका था। हालांकि वो लोग बात कर ही रहे होते, लेकिन तभी अचानक से एक आवाज आती है, भाग जाओ, जिससे वो सभी लोग चौंक जाते हैं और इसके बाद उस ब्लड सी से अचानक से वेब्स जनरेट होने लगती हैं और पूरा पानी खोलने लगता है, जिसके बाद एक ब्लैक फेदर से ढका हुआ जायंट भालू उनके सामने अपीयर होता है। ये देखकर वो दौड़ वो सभी लोग तुरंत ही चौंक जाते हैं, क्योंकि उन्होंने देखा था इस डेविल वियर ने बोन एक्स को पकड़ रखा होता है और उसकी पूरी बॉडी से डेड कोई काफी खतरनाक तरीके से रिलीज हो रही थी। ये देखकर बूसाओ की तुरंत ही कहती है, कौन सी जगह है जहाँ पे एक और डेविल बीस्ट अपने आप ही अपीयर हो सकता है। दूसरी तरफ जियो तो हल्का सा डरा हुआ होता है इस जायंट एप को देखकर, क्योंकि उसने फील किया था कि इसकी पावर डेविल एप से बिल्कुल भी कम नहीं थी, जिसके कारण जोयो तुरंत ही कहता है, यहाँ पे मोनार्च एम्परर के इतने सारे बीस्ट क्यों हैं और वो एक साथ यहाँ क्यों दिखाई दे रहे हैं? तभी बूसाओ की जोयान की तरफ देखते हुए कहती, जोयान क्या तुम फिर से फायर लोटस का उपयोग कर सकते हो? ये सुनकर जोयान थोड़ा सा शौक होता है और इसके बाद हंसते हुए बूसाओकी की तरफ देखता है, क्योंकि उसने अभी अभी एंग्री बुद्धा लोटस को फ्यूज किया था और उसकी ओरिजिन कोई पहले ही आधे से ज्यादा यूज हो चुकी थी। साथ ही एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस में ओरिजिन कोई को फिर से प्राप्त करना काफी कठिन था और प्रेजेंट टाइम की ओरिजिन कोई के साथ उसे अच्छी तरीके से पता था कि वो फायर लोटस को सक्सेसफुली फ्यूज नहीं कर पाएगा। जोयान के ऐसे फेस इंप्रेशन को देखकर बूसाओकी तुरंत ही अपने होठों को सिकोड़ती है और इसके बाद अचानक ही उसकी आंखें साइन होती है और वो कमिटेड तरीके से उस बियर की तरफ देखते हुए कहती है, तुम लोग जल्दी जाओ, मैं इसे ब्लॉक कर दूंगी। इस टाइम पे जो यो को भी हल्का सा पछतावा हो रहा होता है कि उसने जो यान को एंग्री बुद्धा लोटस यूज करने के लिए क्यों कहा था और इस टाइम पे उन्हें पता था कि अगर वो इस डेविल बियर के साथ फाइट करना कंटिन्यू रखते हैं तो उनके पास जीतने का कोई भी मौका नहीं होगा। साथ ही जोयो को पता था बूसाओ की केवल इस बीस्ट से फाइट करके हार ही सकती है और वो भी इसे हरा नहीं पाएगी, ना ही रोक पाएगी। हालांकि जोयो कुछ कहता उससे पहले ही बूसाओ की चिल्लाते हुए कहती, तुम सब जाओ, मैं इसे रोक दूंगी। और इसके बाद जोयो से भी फास्ट स्पीड के साथ वो डेविल बियर की तरफ बढ़ जाती है और अपने पतले से हाथ से बियर के पेट पर अटैक करती है। साथ ही उनके हाथों की हल्की सी फ्लक्चुएशन के साथ उसके हाथ में एक सील दिखाई देती है और यह बूसाओकी की सबसे पावरफुल और trump card attack heaven fighting seal थी। हालांकि बूसाओकी की जो हेवन फाइटिंग सील थी वो एकेडमी के काफी सारे डिसाइबल्स के लिए काफी स्ट्रांग हो सकती थी, लेकिन इस जायंट बियर के लिए तो ये कोई भी खतरनाक चीज नहीं थी। लेकिन जोयो का ड्रैगन टैबलेट हैंड इसका ध्यान अट्रैक्ट कर सकता था। हालांकि जोयो का अटैक उससे लग पाता कि उससे पहले ही वो डेविल बियर अपनी बोन एक्स को फ्लिप करता है और उसके और के साथ ही जोयो का अटैक तुरंत ही डिस्ट्रॉय हो जाता है और इसके बैकलेस फोर्स के कारण जोयो का चेहरा पीला पड़ जाता है और उसके मुंह से पर्पल गोल्डन ब्लड निकलने लगता है, जिसके बाद वो सीधा ही जोयान की बाहों में आकर गिरता है। जिसके बाद जोयो पीले चेहरे के साथ जोयान से कहता है, मामू ये वाला बंदा पिछले वाले से भी खतरनाक है, हमारे लिए काफी बुरी चीज है ये। इस टाइम पे जोयो की आंखें थकान से भरी हुई होती है और वो काफी वीक हो गया होता है। तभी जोयो कहता है, वह वो छोटी लड़की। जोयो की बात को सुनकर जॉन बुसाओकी को देखता है, क्योंकि जिस टाइम पे डेविल बियर का हैंड जोयो से टकराया था, बुसाओकी की भी हेवन फाइटिंग सील उस डेविल बियर से जाकर टकराई थी और उस अटैक के कारण डेविल बियर की जो डेड कुई थी वो चारों तरफ बिखर गई थी और वो थोड़ा सा पीछे की तरफ चला गया था। हालांकि जैसे ही जोयान की नजर बुसाओकी पे पड़ती है तो वो देख सकता था बुसाओकी ने अपनी गर्दन को टच किया था और उसके पीछे गर्दन पे जो कर्स होता है वो तुरंत ही एक्टिवेट हो जाता है और उससे रेड लाइट साइन होने लगती है और एक फॉर्मेशन एक्टिवेट हो जाती है। और जैसे ही वो कर्स एक्टिवेट हुआ था जॉन देख सकता था कि बुसाओकी के जेट ब्लैक हेयर्स जो एक साथ बंधे हुए थे अचानक से बिखर जाते हैं और येलो कलर में चेंज हो जाते हैं। उसका चेहरा जो काफी सुंदर था इस समय काफी ज्यादा बूढ़ा सा लगने लगता है और जोयान अपनी सेंसेस से ये पता लगा सकता था कि बुसाओकी की लाइफ पावर तेजी से कम होती जा रही है। ये देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, क्या चल रहा है? इस टाइम पे जॉन बुसाओकी को देखता है जिसका चेहरा एक ओल्ड लड़की की तरह लग रहा था जो मरने वाली हो। उसके चेहरे पर ब्लड का कोई निशान नहीं था। दूसरी तरफ यूनलू एकेडमी के कोर्टयार्ड पे एल्डर बू जो कि चाय पी रहे होते हैं, अचानक ही उनकी भौहें टेढ़ी हो जाती हैं और उन्हें कुछ गलत फील होता है, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हुआ है।
कर्स को वापस से सॉल्व कर दूंगी या फिर मैं यहाँ पे मर जाऊंगी। हालांकि मैंने अपने कर्स को एक्टिवेट कर दिया, लेकिन मैं इस डेविल बीस्ट को मार सकती हूँ। और इसके बाद रुकते हुए बूसाओ की तुरंत ही कहती है, थोड़ा सा इमोशनल होते हुए, कि बाहर जाने के बाद ग्रैंडफादर को कुछ भी मत बताना, वरना उन्हें टेंशन होगी। बस नाटक करना कि तुमने कुछ भी नहीं देखा। और ऐसा कहते हुए उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। भाई लड़की रो दी, हमको पता है भाई हमारे ठरकी की वीकनेस ही लड़की है, उसके लिए तो भाई इसने हुनक्लेन की लंका लगा दी थी। अब तो ये डेविल बियर पेला जाएगा, चलो देखते क्या होता है जल्दी से। इस टाइम पे जुआन ने देखा था वो प्राउडफुल फेस इंप्रेशन, वो हमेशा हर एक चीज पे एक्साइटेड रहने वाली बूसाओ की पूरी तरीके से शांत हो चुकी होती है और एक नॉर्मल लड़की की तरह लग रही थी। आखिरकार मौत का डर हर किसी को फील होता है, क्योंकि किसी को मरने से डर नहीं लगता था, बट उसे अपनी फैमिली, अपने ग्रैंडफादर, अपने लोग, उन सभी को छोड़ने का दर्द था, जिसके कारण वो हल्का सा वीक फील कर रही होती है। और बूसाओकी की बात को सुनकर जोयान का दिल पूरी तरीके से बैठ जाता है कि इस लड़की ने मरने का बन बना लिया है। तभी चट्टानों के ढेर से छलांग लगाते हुए जायंट बियर एक बार फिर से दौड़ता हुआ आता है और उसकी डेड कोई चारों तरफ फैलने लगती है। तभी बूसाओकी खुद को कंट्रोल करते हुए कहती है लेट्स गो। और उसके बाद उसकी आंखों से दो गोल्डन लाइट निकलती है और उसके हाथों में तुरंत ही एक सर्कुलर फॉर्मेशन दिखाई देती है, जो कि पूरे माउंटेन को कंपा के रख देती है। और इस गोल्डन सर्कल फॉर्मेशन के साथ जैसे ही ये जायंट टेप से टकराती है तो उसकी आसपास की जो डेड कोई होती है तुरंत ही गायब हो जाती है। और इसके बाद सीधा ही जायंट टेप से जाकर टकराती है, आई मीन डेविल वेयर से, जिससे डेविल वेयर बुरी तरीके से चीखने और चिल्लाने लगता है और उसकी बॉडी तो जल सी रही होती है। और इसके बाद ये डेविल वेयर लगभग मरने के कगार पर पहुंच गया था और जिस टाइम पे उसने आई मीन भूसाओकी ने इस गोल्डन फॉर्मेशन का यूज किया था तो वो पावरलेस होकर ऐसा फील कर रही होती है जैसे कि वो अभी जमीन पे गिर जाएगी। तभी जॉन काफी स्पीड के साथ आगे बढ़ता और बूसाओकी को पकड़ लेता है। इस टाइम पे जॉन बूसाओकी के बूढ़े और ओल्ड फेस को देख सकता था, उसके होंठ फटे हुए होते हैं और वो बोलने के लिए अपनी पूरी पावर को लगा रही होती है। और वो जॉन से कहती है ये लगभग मर चुका है, इसके एनर्जी कोर को ले लो और इस जगह को छोड़ दो और प्लीज ग्रैंडफादर को कुछ मत बताना। और ऐसा बोलते हुए उसकी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं। और इस टाइम पे जॉन देख सकता था बूसाओकी की आंखों से धीरे धीरे लाइफ पावर गायब होती जा रही थी, जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है नहीं नहीं, और जोर से चिल्लाते हुए जॉन कहता है इसके अंदर कोई लाइफ पावर नहीं है। और ऐसा कहते हुए जॉन रोने सा लगता है। उसने फील किया था कि बूसाओकी की बॉडी की जो लाइफ पावर थी वो पूरी तरीके से बिखर गई थी, जिसके बाद जॉन कहता है I am sorry, I mean sorry, Jio एओ कहता है I am sorry young lady, और वो लगभग रोने सा लगा था। साथ ही उसे लग रहा था कि ये सब उसके कारण हुआ है, अगर वो इस डेविल बीस्ट का पीछा करते हुए यहाँ पे नहीं आया होता तो बूसाओकी अभी भी जिंदा होती और वो लोग अभी भी इस जगह को छोड़ सकते थे और बूसाओकी की जान भी नहीं जाती। तभी जोयान कहता है ठीक है जो यो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। और उसके बाद जोयान बूसाओकी को एक चट्टान पे रखता है और उसके बाद वो जायंट टेप को देखता है, आई मीन डेविल बियर को, जो कुछ ही दूरी पे पड़ा हुआ होता है। उसकी आंखों में तो गुस्सा होता है, लेकिन जोयान देख सकता था डेविल बियर भी काफी बुरी तरीके से कांप रहा था।
इस टाइम पे जोयान को भी अपने दिल में काफी बुरा लग रहा होता है, इसलिए जोयान अपने हाथों को कसता है और उसके हाथ में तुरंत ही क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम अपीयर होती है, जिसके बाद जोयान अपनी फायर बॉडी को भी एक्टिवेट कर देता है और डेमन बियर की तरफ दौड़कर तुरंत ही गुस्से से उसे काफी भारी मुक्के मारने लगता है और चिल्लाने लगता है, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। और इसके बाद डेविल बियर की पूरी बॉडी जोयान की क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम के कारण जल के राख में बदल जाती है और उसका एनर्जी कोर धीरे धीरे जोयान के सामने आता है, जिसके बाद उस एनर्जी कोर को लेकर जोयान काफी उदास होता है, उसे काफी बुरा लग रहा होता है। तभी जोयो बूसाओकी के पास बैठा हुआ होता है, वो तुरंत ही चिल्लाते हुए बोलता है, एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस, मैं एक बार फ्यूचर में जब अपनी पावर को पूरी तरीके से ठीक कर लूंगा तो मैं तुम्हारी सभी की सभी पांच प्रमुख इन मेरिडियन को नष्ट कर दूंगा और लिटिल मिस्सी मैं तुम्हें मौत के घाट उतार दूंगा। जोयो की ऐसी चिल्लाने वाली आवाज को सुनकर जोयान तुरंत ही जोयो को देखता है, जो कि काफी ज्यादा उदास और निराश बैठा हुआ था। हालांकि जोयो ने अभी ये कहा ही था कि तभी एक आवाज आती है, हे छोटे साथी, तुम इन पांच चीफ मेरिडियंस को डिस्ट्रॉय बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और जोयान कुछ कहने ही वाला होता है कि इस ओल्ड वॉइस को सुनकर, जो कि पूरी वैली में गूंज रही होती है, काफी ज्यादा शौक हो जाता है। यहाँ तक कि जो यो भी दंग हो गया था और तुरंत ही खड़ा होकर कहता है, कौन है यहाँ, जो भी हो निकल जाओ। तभी जोयान भी सीरियस तरीके से ब्लड सी की तरफ देखता है, जो कि लगभग उबल रहा था और उससे काफी सारी वेव्स जनरेट हो रही होती हैं। और अगले ही मोमेंट एक बूम की आवाज के साथ ब्लड, ब्लड सी से ब्लड फॉग रिलीज होती है, जो कि आसमान में एक जगह पर कंडेंस होने लगती है और वो पूरी जगह एक मैदान बन जाती है। और उसके बाद उन दोनों की शौक नजरों के सामने उस जगह पर ब्लड रेड दो आंखें दिखाई देती हैं, जैसे कि उन आंखों से खून बह रहा हो। तभी जियोयो, जो कि पहले से ही गुस्से में था, तुरंत ही नाराजगी से चिल्लाते हुए कहता है, मिस्टीरियस बनने का नाटक मत करो, एक मरा हुआ आदमी अभी भी हमें डराने की कोशिश कर रहा है। दूसरी तरफ जोयान की फायर बॉडी भी जोयान ने गायब कर ली थी और वो जायंट ब्लड आंखों को देख रहा होता है, क्योंकि जोयान को पता था चाहे कोई म्यूटेशन हो या कोई भी तरीका, कोई भी ओपोनेंट इतने लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव करने में कैपेबल नहीं हो सकता। हालांकि तभी आवाज आती है, तुम सही कह रहे हो, मैं वास्तव में एक मरा हुआ आदमी हूँ। हालांकि मैं उन लोगों के अपोजिट हूँ जो लोग मरकर एनर्जी बॉडी में तब्दील हो चुके हैं। मैं मर तो गया हूँ लेकिन मैं अभी भी जिंदा हूँ। तभी जोयान और जोयो चौंकते हुए कहते हैं, तुम जिंदा हो कैसे? तभी वो आवाज आती है, ये एक लंबी कहानी है।
तभी जोयान और जोयो चौंकते हुए कहते हैं, क्या तुम अभी भी जिंदा हो? जिस पे वो बंदा कहता है, ये काफी लंबी कहानी है, मैं वास्तव में उन दिनों को याद करता हूँ जब मैंने लॉर्ड नेदर इंपीरियल कॉन्सोर्ट के साथ इस ग्रेट वर्ल्ड में कदम रखा था। हालांकि मेरा बैड लक था कि मैं उन ओल्ड लोगों के हाथों हार गया था, लेकिन आखिरकार सुप्रीम सेंट लेवल के एक्सपर्ट इमॉर्टल है और अनब्रेकेबल और अनडिस्ट्रक्टिव है, इसलिए मेरे पास उन्हें सील करने के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं था। हालांकि मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि वो ओल्ड बास्टर्ड मुझे यहाँ सील कर देंगे। उन ब्लड आई से ऐसी आवाज आती है तो जो यान भी काफी ज्यादा चौंक जाता है। तभी वो उस रेड आई से एक बार फिर आवाज आती है, उन बास्टर्ड्स ने मुझे यहाँ पे सील करने के लिए वास्तव में five elemental origin seizing formation का यूज किया है और इन सभी सालों के अंदर उन्होंने मेरी बॉडी के अंदर की ओरिजिन एनर्जी को निकाला है और अपने जूनियर्स के कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए उन्होंने उस एनर्जी को एनर्जी बीस्ट और एनर्जी बॉडीज में बदल दिया है। तभी जोयान जब ये सुनता है तो वो तुरंत ही कहता है, nether imperial consort, nether imperial consort Sutsuma. John को याद था कि उसने सुत्सुमा के साथ फाइट की थी, जिसके बाद जॉन के फेस इंप्रेशन अचानक से बदल जाते हैं और वो तुरंत ही कहता है कि आप नीदरलैंड डोमेन से हैं। और इसके बाद जॉन तुरंत ही ब्लड आई की तरफ देखता है। दूसरी तरफ जो यो भी ह्यूमन बॉडी में चेंज होने के बाद अपने पास्ट लाइफ की काफी सारी यादों को वापस पा चुका था और उसे भी अच्छी तरीके से याद नहीं था कि एल्डरी और उसकी पास्ट लाइफ कैसे बीती, बीती थी और वो कैसे मरे थे। हालांकि तभी ब्लड आई से आवाज आती है, क्या बात है, आप नेदर इंपीरियल कॉन्सोर्ट को कैसे जानते हैं? इस टाइम वो जॉन से काफी इंटरेस्टेड तरीके से यह क्वेश्चन करता है। तभी जोयान भी अपने दांत भींचते हुए कहता है, मैंने कभी कभार लोगों से इसका जिक्र करते हुए सुना था। हालांकि तभी जोयो कहता है, अरे जिंदा लाश, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, क्या उन दो डेमन्स को तुमने छोड़ा था? और इस टाइम पे जोयो के वर्ड कोल्ड और उसमें गुस्सा भी होता है, लेकिन तभी ब्लड आई से आवाज आती है, पिद्दी तुम चिंता मत, पिद्दी तुम चिल्लाना बंद करो, मैं अभी इस लड़के से बात कर रहा हूँ जिसके पास एम्परर फ्लेम्स हैं। और उसके बाद ब्लड आई से कुछ कोई चेन्स निकलती हैं जो कि जोयो को बांध देती हैं और कोई फर्क नहीं पड़ता कि जोयो ने कितनी मेहनत की है, वो फिर भी इससे आजाद नहीं हो पा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे सील कर दिया गया हो, यहाँ तक कि वो बोल तक नहीं पा रहा था। तभी जोयान कहता है, तुम क्या करना चाहते हो? उसने देखा था इस बंदे ने जोयो को आसानी से कंट्रोल में ले लिया था, लेकिन जॉन को इतना पता था कि सामने वाला बंदा कोई नॉर्मल नहीं है, क्योंकि उसने बड़े आसानी से बता दिया था कि उसके पास एम्परर फ्लेम है। तभी ब्लड आई की हंसती हुई आवाज आती है, चिंता मत करो, मैं इस छोटी सी चीज को चोट नहीं पहुंचाऊंगा। और इसके बाद वो तुरंत कहता है, एक बंदा कुछ टाइम पहले यहाँ पे आया था, मैंने उसे देखा था, हालांकि उसकी पावर अच्छी नहीं थी, लेकिन उसका फाउंडेशन काफी अच्छा था, यहाँ तक कि उन लोगों में भी जिन्हें मैंने पहले देखा था, लेकिन फिर भी वो इतना भी कैपेबल नहीं था कि उसके सामने मैं खुद को अपेयर करूं, इसीलिए मैंने उसे जाने दिया। लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप में से कुछ लोग यहाँ फिर आएंगे और आप में से एक के पास तो अभी भी दो एम्परर फ्लेम है, ये तो सबसे बड़ा आश्चर्य है। तभी जोयान का चेहरा भी अचानक से बदल जाता है और वो सोचता है कि शायद यहाँ पे आने वाला लास्ट पर्सन मू युआंग या लिंगडाओ में से कोई रहा होगा या फिर किसी अदर एकेडमी का कोई जीनियस पर्सन रहा होगा। हालांकि तभी जोयान याद करता है कि मुयू ने उसे बताया था कि स्टार स्काई एकेडमी में एक पर्सन था जो मू यांग को चैलेंज कर सकता था, तो क्या वो यहाँ पे आया होगा? हालांकि तभी जोयान कहता है, क्या तुम मुझसे मेरी फ्लेम्स लेना चाहते हो या तुम क्या करना चाहते हो? इस टाइम पे जोयान ऐसा कहते हुए थोड़ा सा अलर्ट भी होता है। तभी ब्लड आई से आवाज आती है, ऐसा नहीं होगा, हालांकि मेरे लिए इसे लेना काफी ज्यादा आसान है, लेकिन ये बेकार होगा। और इसके बाद वो थोड़ी सी फीलिंग्स के साथ कहता है, एशियन टाइम में ये एक बैटल एरिना था, यहाँ पे बहुत सारे लोग मारे गए थे और उनकी इन एनर्जी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी, जिसके बाद ये जगह पूरी तरीके से एक प्रिजन की तरह बन गई थी। उन ओल्ड लोगों ने मुझे यहाँ पे सील कर दिया, साथ ही मेरा कॉन्स्टिट्यूशन काफी ज्यादा अनोखा था और उसके इफेक्ट के कारण मैं यहाँ पे नहीं मरा, बल्कि मैं अपनी मेमोरी के साथ ऐसा बन गया। हालांकि अब मैं एक इंसान की तरह नहीं दिखता, लेकिन एक ये जिंदा लाश यानी कि ज़ॉम्बी जैसा है। साथ ही एल्यूशनरी स्पिरिट स्पेस में काफी सारे लोग मारे गए हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ ही जिंदा लाशें हैं। साथ ही मेरी बॉडी का जो ब्लड था वो ब्लड सी में कन्वर्ट हो गया था, साथ ही मैं बाहर भी नहीं निकल सकता। आखिरकार मैं five elemental energy seizing formation से बंधा हुआ हूँ, इसीलिए मैं अपनी मेमोरी के गायब होने से पहले केवल अपनी बॉडी के ओरिजिन कुई के सूखने का इंतजार कर सकता हूँ। लेकिन ये मेरा लक है छोटे साथी कि मैं आपके पास कि मैं आपसे मिल पाए जिसके पास एम्परर फ्लेम है। जब जोयान ये सुनता है तो वो अपने बगल में फंसे हुए जोयो को देखता है और बू साउकी की तरफ देखता है, जिसके बाद वो डीप वॉइस में कहता है, उन दोनों बीस्टों को तुमने छोड़ा था। जिस पर वो कहता है, वो मॉन्स्टर्स और ये छोटी बच्ची, इसकी मौत का मुझसे कोई लेना देना नहीं है। अगर आप किसी को दोष देना चाहते हैं तो उन पुराने साथियों को दोष दें जिन्होंने मुझे यहाँ पे सील किया था, क्योंकि मेरी एनर्जी के कारण ही ये सब बीस्ट यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं और मेरी एनर्जी को ऑब्जॉर्व कर रहे हैं और मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकता, मैं पावरलेस हूँ। तभी जॉन समझ जाता है कि ये बंदा इतना भी इजी नहीं है, इसलिए वो तुरंत ही कहता है, ठीक है मेरे फ्रेंड को आजाद करो, हम इस जगह को छोड़ देंगे। तभी ब्लड आई से आवाज आती है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं चलेगा, मेरे लिए एम्परर फ्लेम के किसी पर्सन को ढूंढना आसान नहीं है, इसलिए आप ऐसे ही नहीं जा सकते। ये सुनकर जॉन तुरंत ही कहता तो तुम क्या चाहते हो मुझे बताओ, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें बचाऊं? अगर तुम ऐसा सोचते हो तो तुम कुछ ज्यादा ही सोच रहे हो। तभी वो बंदा कहता है, आप तो क्या, भले ही मैं अपने पीक लेवल पर होता तो भी मैं इस जगह से नहीं बच पाता। हालांकि अब तक इतना लॉन्ग टाइम बीत गया है तो फाइव एलिमेंटल फॉर्मेशन की जो पावर है वो भी काफी वीक हो गई है। हालांकि जब तक आप मेरे लिए एक बॉडी बना सकते हैं और मेरी मेमोरी को उसमें रख सकते हैं, तब तक मुझे यहाँ से निकलने का पूरा कॉन्फिडेंस है। और ऐसा कहते हुए उसकी आवाज काफी शांत होती है। तभी जॉन कहता है, मैं आपके लिए बॉडी रिफाइन करूं? और इसके बाद जॉन हंसते हुए कहता है, हालांकि मेरे पास ऐसी स्ट्रेंथ नहीं है, और अगर ऐसी स्ट्रेंथ होती भी तो भी मैं ऐसा आपके लिए तो बिल्कुल भी नहीं करता। तभी ब्लड आई से आवाज आती है, ऐसा इसलिए क्योंकि मैं नीदरलैंड डोमेन से हूँ। और इसके बाद वो बंदा सीरियस तरीके से कहता है, मैं लगभग दस लाख साल पहले का पर्सन हूँ, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं। और भले ही नीदरलैंड डोमेन के बारे में कोई भी राय आपकी हो, इसका कभी भी आपसे कोई भी लेना देना नहीं होगा। साथ ही अगर तुम मेरा साथ देते हो तो मैं कभी भी तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं करूंगा। तुम्हें याद रखना चाहिए, यहाँ पे अनगिनत सुप्रीम एक्सपर्ट बुइन मेरिडियन में मारे गए हैं और आप इन सभी लोगों के ओरिजिन कोई और ट्रेजर्स को खोजने के लिए यहाँ आए हैं, इसलिए मैं इनमें से एक को आपको दे सकता हूँ। उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? इस टाइम पे ब्लड आई के जो वर्ड होते हैं काफी पोलाइट होते हैं, क्योंकि वो समझ गया था जोयान की रिक्वायरमेंट क्या है और वो यहाँ किस लिए आया है। और उसकी बात को सुनकर तो जोयान का दिल भी कांप जाता है और उसके बाद वो सोचता है वो टाइम जब नेदर इंपीरियल कॉन्सोर्ट बॉर्न हुआ था, उस टाइम पे सोल डेमन्स ने ग्रेट वर्ल्ड के अंदर कहर बरसाया था और नेदरलैंड डोमेन और सोल डेमन ने हाथ मिलाकर पूरे ही ग्रेट वर्ल्ड को पूरे ही ग्रेट वर्ल्ड को लगभग पलट कर रख दिया था। जिसके बाद जॉन कहता है, भले ही मुझे उस चीज की जरूरत हो, मैं तुम्हारा साथ बिल्कुल भी नहीं दूंगा। तभी वो बंदा कहता है, तो तुम सोल डेमन्स के बारे में भी जानते हो? इस टाइम पे तो ब्लड आई को काफी बड़ा झटका लगा हुआ होता है और वो थोड़ा देर के लिए तो चुप हो जाता है और काफी देर तक सोचने के बाद कहता है, क्योंकि तुम सोल डेमन्स के बारे में जानते हो तो तुम्हें ये भी पता होगा कि वो पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। हालांकि मुझे नहीं पता कि इतने लॉन्ग टाइम में ग्रेट वर्ल्ड के अंदर क्या क्या हुआ है, लेकिन अगर आप यहाँ अभी भी कल्टीवेशन करने में कैपेबल हैं, इसका मतलब है कि उन लोगों द्वारा नीदरलैंड डोमेन की सभी स्ट्रेटजीज को नष्ट कर दिया गया है और नीदरलैंड डोमेन की पावर को भी रिस्ट्रिक्टेड कर दिया गया होगा। और इसके अलावा मेरी प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ अगर मैं बाहर जाता हूँ तो भी मैं ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर पाऊंगा, इसलिए आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। और इसके बाद उसकी ओल्ड आवाज आती है कि अगर तुम एग्री हो तो मैं तुम्हें एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस को कंट्रोल करने का अधिकार दे सकता हूँ, क्या सोचते हो? और ऐसा कहते हुए उसकी रेड आई अचानक से साइन होती है। हालांकि उसकी बात पे जियान चुप होता है ये देखकर रेड आई से दो कोई चेन्स निकलती हैं और वो ब्लड चेन चट्टान में पड़ी हुई बूसाइकी को तुरंत ही अपने अंदर बांध लेती हैं। तभी ब्लड आई की ऐसी हरकतों को देखकर जॉन तुरंत ही कहता है उसे नीचे रखो, और जॉन को काफी ज्यादा गुस्सा आया था और ये जॉन की बातों से भी साफ साफ पता चलता था, क्योंकि जॉन को पता था बूसाउकी की मौत केवल उसे बचाने के कारण हुई थी और इसका उधार जोयान के ऊपर काफी ज्यादा था। हालांकि तभी ब्लड आई जोयान की नाराजगी को इग्नोर करते हुए कहता है इसके ऊपर इतना खतरनाक कर्स सील किसने लगाया है। और इसके बाद ब्लड आई हंसते हुए कहती है छोटे लड़के अगर तुम मुझसे वादा करते हो तो मैं इस छोटी बच्ची को भी बचाने के लिए एक चांस क्रिएट कर सकता हूँ और उसका कर्ज भी दूर कर सकता हूँ, और उसके बाद न केवल ये फिर से जाग जाएगी बल्कि इसकी पावर भी काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। जैसे ही वो ये बात कहता है तो जोयान के दिल में तो जैसे लाइटिंग गिर गई हो, जॉन का पूरा मानसिक संतुलन हिल जाता है। दूसरा जियो यो जो कि फंसा हुआ था वो भी काफी एक्साइटेड दिखाई देता है। हालांकि वो बोलने में कैपेबल नहीं था लेकिन उसे देखकर पता चलता था कि वो इस चीज के लिए एग्री है। तभी रेड आई कहती है तुम क्या सोचते हो, जिसपे जॉन कहता है क्या तुमने जो कहा वो सच है, जिसपे ब्लड आई से आवाज आती है बिल्कुल, आखिर यहाँ से मैं फ्री हो सकता हूँ तो मैं भला तुमसे झूठ कैसे कहूंगा। और इसके बाद ब्लड आई कहती है इसके बारे में जल्दी से सोचो क्योंकि इस छोटी सी लड़की की बॉडी की जो लाइफ पावर है वो गायब होने वाली है और अगर वो वास्तव में मर जाती है तो इस सीक्रेट एरिया का डेमन भी उसे बचाने में कैपेबल नहीं होगा। उसकी आवाज को सुनकर जोयान अपनी मुट्ठी को जोर से बांधता है क्योंकि उसके लिए ये फैसला लेना काफी कठिन था, लेकिन जोयान आखिरकार बड़ी मुश्किल से अपना सिर हिलाते हुए कहता है ठीक है मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं तुमसे वादा करता हूँ, उसे बचाओ। इस टाइम पे जॉन को पता था कि वो जो कर रहा है वो गलत है, लेकिन बुसाइकी को बचाने के लिए उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। तभी ब्लड आई से आवाज आती है अच्छा अच्छा अच्छा, और इसके बाद एक पावरफुल फ्लक्चुएशन ओल्ड वॉइस से निकलता है जो कि काफी ज्यादा खुशी से भरा हुआ होता है। जिसके बाद ब्लड आई से आवाज आती है जल्दी करो और अपनी पावर को एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक बढ़ाओ, मैं आपको बताऊंगा कि फ्यूचर में क्या करना है। और इस टाइम पे ब्लड आई के आंखों में जो एक्साइटमेंट होता है वो धीरे धीरे शांत होता है और उसके बाद उसकी आंखें साइन होती है और उससे ब्लड रेड लाइट निकलती है। और इससे पहले कि जॉन मूवमेंट कर पाता वो जॉन के माथे पे एंटर हो चुकी होती है। जिसके बाद ब्लड, ब्लड आई से आवाज आती है यह एक ब्लड सोर्स सीड है जो इस जगह के ब्लड सी से बना है। जब मैं इस जगह को छोड़ दूंगा और ब्लड सी बिखर जाएगा उस टाइम पे ये ब्लड सोर्स सीड भी अपने आप गायब हो जाएगा, लेकिन अगर तुम अपनी इस बात से पीछे हटते हो तो मुझे केवल एक थॉट ही चाहिए।
तभी जोयान भी अपनी आई को टच करता है, आई मीन अपने फोरहेड को टच करता है, तो उसे वहां पे हल्की सी गर्मी फील हो सकती थी। जिसके बाद वो ब्लड आई को देखता है कि वो वास्तव में उसे धमकाने की हिम्मत करता है। हालांकि तभी ब्लड आई से आवाज आती है, मैं इसे स्पष्ट कर दूं, इस लड़की का लक कैसा होगा ये इस लड़की के ही लक पर डिपेंड करेगा, लेकिन चिंता मत करो, इसका इफेक्ट काफी कुछ ठीक हो जाएगा। और इसके बाद उसकी ब्लड आई से ब्लड मिस्ट निकलती है और पागलपन की तरह आसपास के चारों तरफ फैल जाती है, जो ब्लैक फॉग को पूरी तरीके से गायब कर देती है। और इस टाइम पे उसकी बात को सुनकर जुआन बू साइकी को गौर से देख रहा था, जो ब्लड चेन से बंधी हुई होती है और वो ब्लड मिस्ट बिना किसी निशान के उसकी बॉडी के अंदर इंटर होते ही गायब हो जाती है। जिसके बाद ब्लड आई कहती है ठीक है, मैंने उसे पहले ही फाइव, फाइव मेन इन मेरिडियंस के सेंटर में भेज दिया है, जहाँ पे कई सारे एक्सपर्ट्स के रुइंस और अवशेष हैं। उसे क्या मिलेगा ये उसके लक पर डिपेंड करेगा। और ऐसा करते हुए ब्लड आई जो बता रही होती है, साथ ही उसकी बात से फील हो रहा था कि उसे भी काफी गहरी चोटें लगी हैं, क्योंकि उसकी सांसें तेज होती हैं। इसलिए वो तुरंत ही कहता है, मुझे थोड़ी देर के लिए आराम करने की जरूरत है। बुइन मेरिडियन में कोई भी मॉन्स्टर नहीं है, तो तुम्हें अच्छी तरीके से कल्टीवेशन करना चाहिए और जितना जल्दी हो सके एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक पहुंचना चाहिए। और इसके बाद वो ब्लड आई गायब होती है और ब्लड की बारिश में बदलकर वहां पे एक बार फिर से ब्लड सी क्रिएट हो जाता है और जियो यो को बांधने वाली ब्लड चेन भी गायब हो गई थी। जिसके बाद जोयान और जोयो उस डायरेक्शन में देखते हैं जहाँ पे बू साओ की गायब हो गई थी और खुद से बुदबुदाते वो कहते हैं, इनफाइनाइट एक्सपर्ट जो इल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस में मारे गए थे वो फाइव ग्रेट इन मेरिडियंस के सेंटर में दफन है। मुझे लगता है कि अगर वो लकी रही तो लिटिल मिस को ग्रेट चांस मिल सकता है और उसे और उसे वहां से बहुत कुछ मिल सकता है। तभी जॉन कहता है, मुझे उम्मीद है। और इसके बाद अपने फोरहेड को रगड़ते हुए कहता है, अभी जो कुछ भी हुआ वो एक सपने जैसा लग रहा है। हालांकि उसके फोरहेड का पेन उसे याद दिला रहा था कि जो कुछ भी हुआ सब सच है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही बेहिचक स्माइल करता है। उसे बचाने के लिए बूसाओकी की मौत हुई थी, तो जब तक वो उसे बचा सकता था वो कोई भी कीमत चुकाने के लिए रेडी था। साथ ही ब्लड आई ने भी कहा था कि वो उसकी मदद करेगी एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक पहुंचने में। तो उस टाइम पे अपनी पावर के साथ ये पॉसिबिलिटी थी कि जॉन इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को उठा सकता था। तभी जियो कहता है, मामू उस बूढ़े आदमी ने अभी अभी कहा कि वो आपको एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के कंट्रोल को देने वाला है, तो अगर मैं इस बारे में सोच रहा हूँ तो उस बंदे को एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस का ओनर होना चाहिए, आई ऑफ ग्रेट वेब। हालांकि जोयो इस बारे में सोच रहा होता, लेकिन जोयान इस पे ज्यादा ध्यान नहीं देता क्योंकि उसे नहीं पता था कि पंद्रह दिनों में अब कितना समय बचा है और उसे जल्द से जल्द कल्टीवेशन करना था। इसलिए बू साउकी के मामले को जॉन साइड में रखकर डेमन बियर के क्रिस्टल को निकालता है और तुरंत ही उसे अब्सॉर्ब करना स्टार्ट कर देता है। दूसरी तरफ जो यो भी थका हुआ दिखाई दे रहा था और उसकी बॉडी में भी कुछ इंजरीज आई हुई थी, इसीलिए वो जमवाई लेते हुए एक फ्लेम में बदलकर जॉन की बॉडी के अंदर चला जाता है और जो यान एक चट्टान में बैठकर अपना कल्टीवेशन करने लगता है, क्योंकि यहाँ पे कोई दूसरा मॉन्स्टर नहीं था तो उसे टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं थी। इस टाइम पे उस एनर्जी कोर से जॉन धीरे धीरे एनर्जी को ऑब्जर्व कर रहा होता है और जॉन की बॉडी हुई बॉडी की रुकी हुई एनर्जी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। साथ ही ये जो एनर्जी कोर था मोनार्च एम्परर के डेमन बीस्ट का था, साथ ही इसकी एनर्जी काफी ज्यादा रिच थी और इसे एम्परर कल्टीवेशन लेवल के मॉन्स्टर के ओरिजिन बीट के बराबर माना जा सकता था, जो कि जॉन के लिए काफी अच्छा था। तो चलो गाइस अब इसी के साथ इस एपिसोड को एंड करेंगे और नेक्स्ट एपिसोड में इसके आगे देखेंगे कि क्या होने वाला है, क्योंकि जॉन को अभी यूनर और काइलिन को भी ढूंढना है और इस जगह के बारे में काफी कुछ पता करना है। Okay bye bye three family.